छात्रों, आज हम आदिम समाजों की राजनीतिक व्यवस्था के बारे में अध्ययन करेंगे। आदिम समाजों की राजनीतिक व्यवस्था की जब हम बात करते हैं तो राजनीतिक व्यवस्था को मानने वाले दो तरह के मानववेत्ता हुए हैं। पहला, लुइस मार्गन के विचार से प्रभावित और दूसरे, ब्रिटिश मानववेत्ता, जिन्होंने मुख्यतः अफ्रीकी समाजों के क्षेत्रीय अध्ययनों द्वारा तथ्य एकत्रित करके कुछ महत्वपूर्ण विचारों को प्रस्तुत किया। इनमें Radcliffe Brown, Evans Pritchard, Forge आदि प्रमुख थे। अधिकांश मानवशास्त्रियों ने ब्रितानी मानवशास्त्रियों के विचारों की पुष्टि करते हुए नए नए तथ्यों को प्रस्तुत किया। मार्गन ने मानवता के राजनीतिक उद्विकास को दो चरणों में बांटा है। उनका कहना है कि शासन व्यक्तियों पर आधारित था और लोगों के बीच बिल्कुल वैयक्तिक संबंध थे, अर्थात शासन नातेदारी पर आधारित था। इसे मार्गन ने सामाजिक संगठन की संज्ञा दी। मार्गन के अनुसार संपत्ति और क्षेत्र के विचार बाद में आए। राजनीतिक संगठन की संज्ञा उसने उस शासन को दी जो एक विशेष क्षेत्र पर सत्ता का दावा करता था। शासन को मार्गन ने राज्य कहा है। मार्गन की तरह हेनरी मिन का विश्वास था कि क्षेत्रीय सत्ता की राजनीतिक अधीनता का विचार मानवता के इतिहास में बाद में आया। आइजैक शपेरा के अनुसार किसी समाज में राजनीतिक इकाई की सदस्यता केवल नातेदारी पर निर्भर नहीं रहती है। कोई भी समाज ऐसा नहीं जिसमें नातेदारी सूत्र में बंधे सभी लोग एक ही सत्ता के अधीन हो। वह ऐसे समाज के उदाहरण देते हैं जिन्हें मार्गन सामाजिक संगठन कहते हैं, जैसे ऑस्ट्रेलिया के आदिवासी और दक्षिण पश्चिम अफ्रीका के बुशमैन। मार्गन के मन में अमेरिकी इंडियन समाज था। रेड इंडियन पशुओं का शिकार और खाद्य संकलन अवस्था में थे और उनका तकनीकी स्तर बहुत निम्न था। वे छोटे छोटे दलों में घूमते थे। प्रत्येक दल राजनीतिक दृष्टि से पृथक होता था और वह किसी बाहरी सत्ता को नहीं मानता था। बीसवीं शताब्दी के मध्य में राजनीतिक व्यवस्था का अध्ययन अधिकतर अफ्रीका के संदर्भ में हुआ है। मार्गन का कहना है कि सभी समाजों में शासन नहीं होता है। राज्य में केंद्रीय सत्ता, क्षेत्रीय प्रशासन एवं न्यायिक संस्थाएँ होती है।
परंतु फोर्ट्ज एवं इवांस प्रिचार्ड का विश्वास था कि प्रत्येक समाज में एक राजनीतिक व्यवस्था होती है जो एक क्षेत्रीय ढांचे से क्रियान्वित होती है। आदिम समाजों की राजनीतिक व्यवस्था के बारे में मानव शास्त्रियों का मत है कि समाज में शासन के कुछ रूप होते हैं। निर्णय लेने की प्रक्रिया में नातेदारी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। प्रत्येक समाज में कानून मानने एवं मनवाने की बात होती है। यह सत्ता, बल प्रयोग एवं न्याय तंत्र से संबंध होता है। रेडक्लिफ ब्राउन का कहना है कि राजनीतिक व्यवस्था किसी समाज विशेष के संपूर्ण संगठन का वह भाग है जो सामाजिक व्यवस्था की स्थापना एवं इसे कायम रखने में समर्थ है। किसी समाज में सदस्यों के अधिकार एवं दायित्व की व्यवस्था राजनीति द्वारा ही संभव है। लूसी मेयर ने राजनीतिक व्यवस्था के बारे में कहा है कि राजनीतिक व्यवस्था प्रत्येक समाज में विद्यमान है। यह ऐसे लोगों का समूह है जो एक दूसरे से निश्चित अधिकार एवं दायित्व द्वारा संबद्ध रहते हैं। पोल बोहानन, जिन्होंने सरल समाजों की राजनीतिक व्यवस्था का गहन अध्ययन किया है, के अनुसार बल के बिना राजनीति नाम की कोई वस्तु नहीं है। राजनीति को क्षेत्र से भी अलग नहीं किया जा सकता है। यहाँ बल का अर्थ है बाध्यकारी शक्ति, जिसके द्वारा किसी व्यक्ति को कोई कार्य करने के लिए प्रेरित किया जाता है। क्षेत्र से तात्पर्य है समाज विशेष का एक निश्चित दायरा या निश्चित भूभाग पर फैलाव। बोहानन ने बल एवं क्षेत्र के आधार पर राजनीतिक व्यवस्था की परिभाषा इस प्रकार दी है। राजनीति सामाजिक बल का क्षेत्रीय पहलू है। शाइजेक शपेरा ने इस मत का खंडन किया है कि राजनीतिक व्यवस्था का एकमात्र लक्षण बल प्रयोग है। अफ्रीकी समाजों के अध्ययनों के आधार पर शपेरा ने बताया कि कुंग, बुशमेन एवं वर्गडामा दल के समूहों के नेता अपराधियों को दंड देने का अधिकार नहीं रखते हैं, फिर भी उनकी सत्ता स्वीकार की जाती है। विवेक की दृष्टि से शपेरा का तर्क महत्वपूर्ण है, क्योंकि छोटे छोटे समाजों के संदर्भ में राजनीतिक व्यवस्था का आधार शक्ति पर नियंत्रण नहीं है। शाइजेक शपेरा के अनुसार छोटे छोटे शिकारी एवं खाद्य संकलन वाले समाजों के मुखिया सार्वजनिक कार्यों का नेतृत्व एवं संगठन करते हैं।
कुंग बुशमेन के नेता अपने समुदाय के सभी सदस्यों के लिए महत्वपूर्ण निर्णय लेते हैं, जैसे किसी स्थान से कैंप हटाकर दूसरे स्थान पर कब लगाया जाएगा, शिकार अभियान में कौन भाग लेंगे आदि। ऐसे समाजों में व्यवस्था कायम रखने के लिए बल प्रयोग की अपेक्षा मुखिया के अनुभवों को अधिक महत्व दिया जाता है। शपेरा ने यह बताया कि सभी छोटे बड़े समाजों में कुछ ऐसी भूमिकाएँ निश्चित होती हैं जिन्हें शासनिक कहा जा सकता है। प्रत्येक समाज में कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं एवं वे अपने ऊपर किसी की सत्ता स्वीकार नहीं करते। इस तरह शपेरा के अनुसार राजनीतिक समुदाय व्यक्तियों का वह समूह है जो बाहरी नियंत्रण के बिना एक इकाई में संगठित होकर सारा कार्य संभालता है। छात्रों, अब हम पढ़ेंगे राजनीतिक व्यवस्था के तत्व। छात्रों, चार मुख्य बिंदु हैं जिन पर ध्यान देना आवश्यक है। पहला, समाज का क्षेत्रीय फैलाव एवं संगठन। दूसरा, सामाजिक प्रणाली। क्षेत्र एवं संगठन के लिए यह जानना ज़रूरी है कि कुछ सदस्यों को किस तरह के अधिकार मिले हैं। तीसरा, सरल समाजों के क्रियाकलापों में भूमिकाओं का विशिष्ट स्थान होता है। और चौथा, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी भूमिका महत्वपूर्ण होती है। ऐसे व्यक्ति अनेक बातों की जानकारी रखते हैं एवं आवश्यक निर्देश देते हैं। इन्हीं के हाथों में शक्ति या शक्ति नियंत्रण निहित है। जिन व्यक्तियों के हाथ में शक्ति या शक्ति नियंत्रण है, उनका संबंध कानून एवं युद्ध से है। सदस्यों के आंतरिक प्रारूप के लिए कानूनी संस्थाएँ उत्पन्न होती हैं। इस अर्थ में सरकार एक कानूनी संस्था है, इसे जानना ज़रूरी है। युद्ध वह शक्ति है जिसका उपयोग समाज विशेष की सांस्कृतिक संपूर्णता बनाए रखने के लिए होता है। अगर दो विभिन्न समुदाय परस्पर उलझे तो युद्ध द्वारा ही उसे रोका जा सकता है। इस अर्थ में युद्ध वह संगठित शक्ति है जिससे क्षेत्रीय एवं सांस्कृतिक संपूर्णता का अनुसरण होता है। राजनीतिक व्यवस्था में शासन, शक्ति, कानून, बल प्रयोग, शक्ति आदि को जानना आवश्यक है। ब्रितानी दर्शन शास्त्री बर्ट्रेंड रसेल ने कहा है कि बल यह एक क्षमता है जिसके द्वारा कुछ कार्य हो या जिसके द्वारा किसी व्यक्ति को कार्य करने के लिए प्रेरित किया जाए।
समाजशास्त्र में शक्ति का अर्थ सामाजिक संबंध के संदर्भ में किया जाता है। सामाजिक संबंध की प्रणाली में शक्ति निहित होती है, जिसके द्वारा वह अन्य व्यक्तियों को अपनी इच्छानुसार कार्य करने के लिए प्रेरित करें। इसे सामाजिक शक्ति कह सकते हैं। सभी समाजों में ऐसी कुछ शक्तियाँ संस्थात्मक होती हैं। सभी जगह ऐसी शक्ति या शक्ति का कुछ भाग समाज द्वारा उचित माना जाता है। ऐसी शक्ति को सत्ता या अथॉरिटी की संज्ञा दी जाती है। सत्ता उचित या सही शक्ति है। सत्ता के लिए यह आवश्यक है कि उस समाज के सभी सदस्य इसे माने या स्वीकार करें। कभी कभी ऐसा देखा जाता है कि सामाजिक प्रणाली में निहित सत्ता एक अलग ढंग से निर्धारित होती है, लेकिन वास्तविक शक्ति किसी दूसरे ढंग से सामाजिक संबंध प्रणाली द्वारा प्रमुख शक्तियों का निर्धारण होता है। ऐसे संबंधों द्वारा उन्हीं व्यक्तियों को सजा मिले यह ज़रूरी नहीं। इसी तरह किसी समाज की शक्ति सत्ता संरचना से भिन्न हो सकती है। सत्ता संरचना भले ही अनुपस्थित हो, किंतु शक्ति संरचना अवश्य देखने को मिलती है। इवांस प्रिचार्ड एवं ड्रायल फोर्ड ने एक पुस्तक अफ्रीकी समाजों की राजनीतिक प्रणाली को संपादित किया, जिसमें उन्होंने बताया कि राज्य जैसे संगठन की अनुपस्थिति में भी सतत राजनीतिक व्यवस्था संभव है। छात्रों, अब हम पढ़ेंगे राजनीतिक संगठन के प्रकार। कुछ समाजों की राजनीतिक व्यवस्था राज्य जैसी ही संगठित होती है, शेष राज्य विहीन होती है। रेडक्लिफ ब्राउन ने दो ऐसे संगठनों का उल्लेख किया है जिसके द्वारा राजनीतिक कार्य संपन्न होते हैं। प्रथम, ऐसे समाज जहाँ राज्य है। द्वितीय, ऐसे समाज जहाँ राज्य नहीं है। उन्होंने राज्य विहीन समाज के दो उपवर्ग बताए हैं। पहले वर्ग में ऐसे समाज आते हैं जिसके राजनीतिक कार्य विस्तृत परिवार द्वारा संपन्न होते हैं और दूसरे वर्ग में वे समाज आते हैं जिसके राजनीतिक कार्य वंश, समूह या गोत्र पर आधारित होते हैं। कुछ अफ्रीकी समाज ऐसे हैं जहाँ राज्य जैसी कोई चीज़ नहीं है, फिर भी ऐसे समाजों का राजनीतिक आधार न तो परिवार है और न ही गोत्र। दूसरे शब्दों में कुछ राज्य विहीन समाजों के राजनीतिक कार्य नातेदारी समूहों पर आधारित नहीं होते हैं।
पोल बोहानन ने कहा है कि ऐसे समाज जिनके राजनीतिक कार्य नातेदारी समूहों पर अवलंबित नहीं है और कुछ ऐसे समाज जिनके राजनीतिक कार्य नातेदारी समूह पर आधारित नहीं है, ऐसे समाज के राजनीतिक कार्य किसी दूसरे माध्यम जैसे आयु समूह, ग्राम परिषद मुखिया से पूरे किए जाते हैं। राजनीतिक संगठन की संरचना को दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला, राज्य संगठित समाज और दूसरा, राज्य विहीन समाज। छात्रों, राज्य विहीन समाज को पुनः दो भागों में बांटा जाता है। पहला, नातेदारी समूह पर आधारित, जिसमें परिवार, वंश समूह, गोत्र, बिरादरी आदि को सम्मिलित किया जाता है और दूसरा, गैर नातेदारी समूह पर आधारित समाज, जिसमें आयु समूह, ग्राम परिषद और मुखिया को सम्मिलित किया जाता है। राज्य संगठित समाज के रूप में क्षेत्र और ऐसी आबादी जो सांस्कृतिक रूप से संगठित हो, केंद्रित शासन या सरकार जिसके कार्य अवपीड़क हो, सम्मिलित किए जाते हैं। राल्फ लिंटन ने अपनी पुस्तक मानव का अध्ययन में राज्य की चर्चा करते हुए कहा है कि यह एक ऐसी संस्था है जिसके सामान्य विशेषता सुसंगठित शासन है। राजनीतिक संगठन के कार्यों का संचालन शासन द्वारा होता है। शासन का संचालक कोई कुशल व्यक्ति होता है, जिसे सर्वोच्च प्रशासक कहा जाता है। विभिन्न समाजों में सर्वोच्च प्रशासक प्रधान नेता, राजा, प्रमुख आदि कहे जाते हैं। सर्वोच्च प्रशासक चुने हुए क्षेत्रीय अनुचरों द्वारा अपनी शक्ति या सत्ता का प्रयोग करते हैं। वह राज्य विवादों का निपटारा करके आंतरिक शक्ति कायम रखता है तथा बाहरी आक्रमणों से सुरक्षा का प्रबंध करता है। सरल तकनीकी वाले समाजों में राज्य के संगठन का आधार एक जैसा नहीं है। छात्रों, अब हम राज्यविहीन समाजों के राजनीतिक संगठन के बारे में अध्ययन करेंगे। राज्यविहीन समाज दो तरह के होते हैं। पहला, नातेदारी नियमों पर आधारित राजनीतिक संगठन वाले समाज और दूसरा, ऐसे समाज जिसकी राजनीतिक क्रियाएँ नातेदारी नियमों पर आधारित न होकर कुछ और नियमों पर संगठित होती है, जैसे आयु समूह, वंश समूह, ग्राम परिषद या मुखिया के निर्देश के आधार पर या मुखिया द्वारा परिचालित राजनीतिक क्रियाएँ।
अब हम पहला प्रमुख आधार नातेदारी नियम के आधार पर राजनीतिक संगठन पर चर्चा करेंगे। अधिकतर राज्य विहीन समाजों की राजनीतिक प्रक्रियाएँ नातेदारी नियमों द्वारा परिचालित होती है। नातेदारी समूहों का छोटा रूप केंद्रीय या विस्तृत परिवार है। शिकार एवं जंगलों से भोज्य पदार्थ एकत्र करने वाले समाजों के राजनीतिक संगठन का रूप विस्तृत परिवार ही है। अफ्रीका के बुशमैन, ऑस्ट्रेलिया के केराइरा एवं अरुंटा तथा मध्य भारत के बिरहोर ऐसे समाजों के सटीक उदाहरण हैं। ऐसे समाजों में पाँच से बीस परिवार के व्यक्ति एक साथ रहते हैं। कुल आबादी बीस से सौ होती है। ऐसे समूह को दल समूह या बैंड कहते हैं। दिन भर के भ्रमण के बाद शाम के समय सभी लोग अपने पड़ाव के बीच आग जलाकर बैठकें करते हैं। यहाँ अनौपचारिक बातें होती हैं। महत्वपूर्ण कार्यों के संदर्भ में निर्णय लिए जाते हैं। एक अनुभवी व्यक्ति दल समूह का नेता होता है, किंतु यह आवश्यक नहीं कि सभी व्यक्ति उसकी बातों को माने ही। वह इस अर्थ में नेता है कि निश्चित आर्थिक क्रियाओं को संगठित करता है। वह लोगों को बताता है कि उन्हें कहाँ जाना उचित होगा ताकि शिकार या खाद्य पदार्थ मिल सके। पड़ोसी दल समूह लोगों के साथ विवाह की बातचीत तथा उसके भूभाग में प्रवेश की अनुमति के लिए अगुवाही दूत का कार्य करता है। वंश नियम पर आधारित राजनीतिक संगठन का उदाहरण पूर्वी अफ्रीका एवं मेलानेशिया के समाजों में मिलता है। यहाँ घाना के टिब आदिवासी समाज के राजनीतिक संगठन पर संक्षेप में चर्चा की जा रही है। टिब एक पितृसत्तात्मक समाज है। प्रत्येक गाँव में अनेक कुल समूहों के सदस्यगण रहते हैं। प्रत्येक कुल समूह का अपना भूभाग होता है। यहाँ वे खेती करते हैं। प्रत्येक समूह के सदस्य एक पूर्वज पुरुष से अपना संबंध दिखलाते हैं। दो पूर्वज भाइयों के वंशज रहते हैं, जो अपना संबंध कुल पूर्वज पुरुष से तो दिखलाते ही हैं, साथ ही एक गोत्र के पूर्वज से भी अपना संबंध जोड़ते हैं। इस प्रकार दो या दो से अधिक कुल समूहों के सदस्य परस्पर वृहत नातेदारी समूह गोत्र के सदस्य हो जाते हैं। सभी अपना संबंध एक दूसरे के पूर्वज से दिखाते हैं। छात्रों, अब हम वंश समूह पर आधारित राजनीतिक संगठन के रूप पर चर्चा करेंगे। सामाजिक मानव विज्ञान में कुल समूह या वंश समूह प्रतिरोध नियम की विशद व्याख्या इवांस प्रिचार्ड की पुस्तक न्यूअर में हुई है। न्यूअर एवं टीब के अतिरिक्त अफ्रीका एवं मेलानेशिया के कई एक समाजों में राजनीतिक संगठन का आधार कुल समूह प्रतिरोध नियम है। मार्शन साहलिन ने मेलानेशिया द्वीपवासी में इस नियम की प्रधानता पर बल दिया है।
दो वंश समूहों के मध्य झगड़ों का निपटारा परस्पर बातचीत से हो सकता है और दोषी व्यक्ति को क्षतिपूर्ति देनी पड़ती है। छात्रों, अब हम आयु संगठन के आधार पर राजनीतिक प्रक्रियाओं पर चर्चा करेंगे। इस प्रणाली से परिचालित समाजों में विशेष प्रयोजन से वंश के सामाजिक दायित्व का भार पुरुष वर्ग पर हो सकता है। ऐसी व्यवस्थाओं में सर्वाधिक महत्वपूर्ण अंतर वयस्क वर्ग एवं बूढ़े लोगों के मध्य है, जो भारी कार्य करने में असमर्थ हैं। पूर्वी एवं दक्षिणी अफ्रीका के कुछ समाजों में औपचारिक रूप से सभी पुरुष प्रस्थिति में प्रविष्ट होते हैं एवं उससे निश्चित समय पर औपचारिक रूप से अलग हो जाते हैं। सामाजिक आयु वास्तविक आयु से अधिक महत्वपूर्ण है। व्यक्ति को वयस्क तब माना जाता है जब उसके व, उसे वयस्क परिस्थिति प्राप्त हो जाती है। एक आयु समूह के सभी सदस्य एक ही समय में दीक्षित होते हैं। उसके लिए कोई विशेष घोषणा भी हो सकती है एवं यह निश्चित काल तक चलता है। जिन्होंने एक साथ दीक्षा की रस्मों को अदा किया हो, उन्हें उपसमूह कहा जाता है। कुछ मानवशास्त्री एक वर्ग में दीक्षित युवकों को ही आयु समूह का सदस्य मानते हैं एवं बड़े समूह को पीढ़ी की संज्ञा देते हैं। पूर्वी अफ्रीका की आयु व्यवस्थाओं से वयस्क वर्ग वाले सुरक्षात्मक लड़ाई के लिए जिम्मेदार होते हैं। गुरुजनों के आदेशानुसार उन्हें अपराधियों को उनके सामने प्रस्तुत करना पड़ता है। पश्चिमी अफ्रीका में आयु समूह एवं समितियाँ जिनकी सदस्यता ऐच्छिक होती है, राज्यों एवं आयु विहीन राज्य विहीन समाजों की राजनीतिक व्यवस्थाओं में मिश्रित रूप से पाई जाती है। आयु समूह एवं दूसरे प्रकार की समितियों में राजनीतिक दायित्वों का विभाजन पूर्वी नाइजीरिया के क्रॉस रिवर क्षेत्र के याकों में पाते हैं। मध्य प्रदेश के बस्तर ज़िले में स्थित अबुझमाड़ के निवासी जिन्हें पहाड़ी मुरिया कहा जाता है। यह समूह गोंड जनजाति का एक उपवर्ग है। यहाँ आयु वर्ग के आधार पर कार्य किया जाता है। अरुषा समाज में जब किसी बात पर विचार करना होता है तो प्रत्येक छोटे स्थानीय समूह के गुरुजन एक जगह एकत्र होते हैं। ऐसे मामले संगठनात्मक होते हैं, जैसे समूह का निर्माण, खेतों की सीमा संबंधी झगड़े, ऋण का दावा या अपराध के लिए हर्जाना।
पूर्वी अफ्रीका के करीमोजोंग पशुपालक समाज में आयु समूह प्रणाली के द्वारा सार्वजनिक बातों के निर्णय लिए जाते हैं। इस समाज में सरकार या शासन जैसी कोई व्यवस्था नहीं है। करीमोजोंग राजनीतिक संगठन का वर्णन डायसन हडसन ने अपनी पुस्तक करीमोजोंग राजनीतिक प्रणाली में किया है। अफ्रीका के अतिरिक्त ऑस्ट्रेलिया तथा उत्तरी अमेरिका के कुछ समाजों में राज्य विहीन राजनीति का आधार आयु समूह है। अमेरिका के दक्षिण पूर्वी भाग के प्यूबलो रेड इंडियन समूहों में एरिजोना के होपी राज्यविहीन समाज है। होपी का राजनीतिक संगठन नातेदारी समूह पर आधारित नहीं है। परंपरागत व्यवस्था के अंतर्गत होपी समाज दो प्रकार के समूह हैं, संस्कार समूह एवं धार्मिक समूह। आयु बढ़ने के साथ युवक संस्कार या धार्मिक समूह के सदस्य बनते हैं। संस्कार समूह का मुख्य कार्य उत्सवों का आयोजन करना होता है। होपी समाज में राजनीतिक कार्य संस्कार एवं धार्मिक समूह के सदस्यों द्वारा होता है। अन्य समाजों की तरह होपी समाज में राजनीतिक प्रधान व्यक्ति नहीं होता है। भारत के मध्य प्रदेश के कमार जनजातीय समाज में परंपरागत स्वीकृत नियमों की प्रमुखता बताते हुए श्यामाचरण दुबे ने लिखा है कि जनजातीय नियमों के विरुद्ध जाने वाले को पंचायत द्वारा दंडित किया जाता है। कमार समाज की राजनीतिक क्रियाएँ ग्राम समूह में निहित होती हैं। आसपास के ग्राम समूह अपनी पंचायत बना लेते हैं। पंचायत का निर्णय सर्वसम्मति से या बहुमत से होता है। यहाँ यह उल्लेखनीय है कि गंभीर प्रकार की समस्याएँ ही ग्राम पंचायत के समक्ष प्रस्तुत की जाती है। छोटे मामलों में बुज़ुर्गों के मतों की प्रधानता रहती है। व्यभिचार, जादू टोना द्वारा किसी की हत्या, पशुओं की हत्या, निम्न जातियों के साथ संपर्क आदि मामलों पर कमार ग्राम पंचायत गंभीर रूप से विचार करती है। छात्रों, अब हम पढ़ेंगे मुखिया द्वारा परिचालित राजनीतिक क्रियाएँ। जाति या जनजाति पंचायत का नेता मुखिया कहलाता है। मुखिया की देखरेख में झगड़ों का निपटारा होता है। मुखिया का पद वंशानुगत भी हो सकता है या अवंशानुगत भी। जनजातीय ग्राम का मुखिया वही होता है जिसका नाम या परिवार ग्राम के स्थापना के इतिहास से जुड़ा होता है। झारखंड के छोटा नागपुर के हो जनजाति, मुंडा जनजाति और उरांव जनजातियों का मुखिया गोत्र का वरिष्ठ व्यक्ति होता है जिसका नाम ग्राम की स्थापना से जुड़ा होता है। उसी के वंशज मुखिया पद संभालते हैं। यह आवश्यक नहीं कि जाति या पंचायत का मुखिया ही आधुनिक ग्राम पंचायत का मुखिया हो। ग्राम पंचायत की रूपरेखा जाति पंचायत से भिन्न है। विभिन्न क्षेत्रों में ग्राम पंचायत की स्थापना से परंपरागत जाति पंचायत में ह्रास होना शुरू होता है।
राजनीतिक प्रक्रियाएँ सार्वजनिक मामले होते हैं, व्यक्तिगत नहीं। राजनीतिक प्रक्रिया से एक पूरा समुदाय प्रभावित होता है। यह प्रक्रिया उद्देश्यपरक होती है। राजनीतिक क्रिया द्वारा सत्ता का निर्धारण होता है। यह शक्ति अथवा सत्ता किसी व्यक्ति में निहित हो सकती है या वर्ग विशेष में निहित हो सकती है। क्या हम चाहते हैं और किस प्रकार इसे पा सकते हैं आदि बातें राजनीतिक व्यवहार के अंतर्गत आती हैं। इस प्रकार स्पष्ट है कि प्रत्येक समाज में राजनीतिक प्रक्रियाएँ हैं, तथापि यह संभव है कि वहाँ शासन या शासक न हो।